Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. आज के वीडियो में करेंगे बिटकॉइन का एनालिसिस। क्या बिटकॉइन और cryptocurrency का रिवर्सल स्टार्ट हो गया है? क्योंकि बिटकॉइन ने फिर से 60,000 के लेवल को ब्रेक करा है। इसको आज के वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। और कल के दिन में था india blockchain tour में, क्या वहां पे डिस्कशन हुआ, क्या FIU से जो एक्सचेंजेस रजिस्टर हुए हैं वो गवर्नमेंट को डेटा शेयर करने वाले हैं। 2030 तक क्या जो इंडस्ट्री में लोग काम कर रहे हैं वो बिटकॉइन के प्राइस को यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, रेगुलेशन को लेके क्या उनका सोचना है, उन सब चीज़ों में जो वहां पे डिस्कशन हुआ मेरा, उसको भी आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। और उसी के साथ साथ चलेंगे BingX के ऊपर, प्राइस ऑलरेडी डाउन हो गया, उम्मीद भी थी। BingX पे चलेंगे और जो फिफ्टी डॉलर का बिटकॉइन बाय करना है उसको भी हम लोग आज के वीडियो में फिर से यहाँ पे बाय करेंगे। सबसे पहले चलते हैं क्रिप्टो एनालिस्ट पे। मार्केट कैप 2.7% अप, वॉल्यूम 7.8% डाउन है। इनफ्लो का कोई डेटा रात 12 बजे से तक देखने को नहीं मिला है। कल के दिन दो इनफ्लो के डेटा आए थे, that is 3490 BTC। Fear and greed index extreme fear से थोड़ा फियर की तरफ चला गया 33 पे। पिछले एक घंटे के सेंटीमेंट की बात करेंगे वो है यहाँ पे बाई की तरफ। और अगर आप हीट मैप देखेंगे हरा रंग देखने को मिला है, बीटीसी 3.39% अप, इथीरियम 1.83% अप यहाँ पे चल रहा है। बिटकॉइन के चार्ट की बात करेंगे तो हुआ क्या, बिटकॉइन ने टच किया 60,300 के लेवल को, जो लेवल हम लोग उम्मीद कर रहे थे सीपीआई के डेटा के बाद, यानी कि 11 तारीख को होगा, वो फाइनली 11 को तो नहीं हुआ पर 14 को यहां होता हुआ देखने को मिला। देखो वीकेंड में जब भी बिटकॉइन का प्राइस पंप करे आप उसको ये मत सोचो सेम चीज डंप करे, तो ये चीज बिल्कुल मत सोचो कि यहां से मार्केट या रिवर्सल होने वाला है या डंप होने वाला है। मार्केट का जो एग्जैक्ट मूवमेंट है क्या एक्चुअली है ये, वो सारी चीजें समझ में आती है जैसे ही नया वीक स्टार्ट होता है, स्पेशली मंडे ट्यूसडे के दिन। तो ये जो पंप हुआ है ना, क्या ये रिवर्सल स्टार्ट हो गया, अब नीचे नहीं जाएगा, ये सारी चीजें हमें मंडे ट्यूसडे तक समझ में आएंगी। जब तक वो नहीं होता तब तक बिटकॉइन उसी प्राइस रेंज में। अच्छी चीज ये है 59,200 के ऊपर हमारी जो फोर आवर की कैंडल है वो क्लोज हुई है। वीकली कैंडल आज क्लोज होगी तो कल के दिन समझ में आएगा वीकली कैंडल को देख के भी कि किस हिसाब से ये वीकली कैंडल हमारी बन रही है। अगर हम लोग चार्ट देखते हैं, उम्मीद तो नहीं है कि वीकली कैंडल हमारी इस बार भी रेड बनने वाली, क्योंकि अगर आप देखो 1 2 3 4, चार वीक के बाद हमारी एक पॉजिटिव वीकली कैंडल यहां पे बनी और एक पॉजिटिव स्टार्ट की जरूरत है। जुलाई का महीना वैसे भी थोड़ा पंप डंप वाला ही रहता है और हम लोगों ने जुलाई का महीना स्टार्ट हुआ था तभी बात कर ली थी। अभी तो एफओएमसी की मीटिंग बची हुई है, एंड में आएगी। और नेक्स्ट वीक में इंपॉर्टेंट रहेगा इथीरियम की ट्रेडिंग को लेके काफी सारी चीजें कि वो स्टार्ट होने वाली है, तो वो एक अलग मूवमेंट पूरे का पूरा cryptocurrency में स्टार्ट कर सकती है। तो वो जब स्टार्ट होगी तब उसके बारे में बात करेंगे। पर मूवमेंट क्या यहां से ऊपर अब जाने वाला है, ये चीज जब तक आपका नया वीक स्टार्ट नहीं होगा, स्पेशली ट्यूसडे तक हमें चीज क्लियर होगी। तो जब ट्यूसडे आएगा तब इसके बारे में बात करेंगे। अब चलते हैं एक बार BingX के ऊपर, अच्छा हो गया, प्राइस भी डाउन हो गया, हमें भी थोड़ा सा नीचे के प्राइस पे बाय करने को मिल जाएगा। तो फिर से चलते हैं फिफ्टी डॉलर का। और अगर हम लोग देखें 1.08 का हम डॉलर का हमें प्रॉफिट है जो हम लोगों ने अभी तक एक बार बाय किया। कल हमारा कोई भी वीडियो नहीं आया था, उस वजह से मैं बाय यहाँ पे नहीं कर पाता। मार्केट प्राइस पे ही मैं बाय कर रहा हूँ यहाँ पे। बिटकॉइन को मैं यहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं लगा रहा हूँ। तो ओवरऑल देखे तो अभी तक दो ट्रेड हमारी लगी है, दो बार पचास पचास डॉलर के बाय कर लिया। अगले छह महीने तक बिटकॉइन को डेली बाय करने वाले हैं पचास डॉलर का। जब भी वीडियो आएगा मैं वीडियो में ही करके दिखाऊंगा, अलग से बाय नहीं करूंगा। क्या रहता है, कितना प्रॉफिट होता है हमारा, वो सारी चीज़ें हम लोग आने वाले टाइम में डिस्कस यहाँ पे करते रहेंगे। BingX का बहुत सारे मेरे पास ऑफर भी आ गए हुए हैं फ्यूचर ट्रेड के, तो वो भी मैं Telegram पे आज डाल दूंगा। लास्ट टाइम मैं डालना भूल गया था। तो BingX को आप फ्यूचर ट्रेड के लिए स्टार्ट कर सकते हो। हम लोगों का जो ट्रेडिंग ग्रुप बनने वाला है वहाँ भी BingX को यूज़ करेंगे। क्यों BingX को? क्योंकि जो पोल हुआ था उसमें सबसे ज़्यादा लोगों ने BingX के बारे में बोला था, उसको आप यूज़ करिए। लिंक मेरा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको काफ़ी सारे फ्यूचर ट्रेडिंग पे बोनस चाहिए, फिफ्टी डॉलर के, हंड्रेड डॉलर के, ईजीली बहुत सिंपल काम करने, बोनस आपको मिल जाएगा। Telegram पे मैं आज उसको अपडेट यहाँ पे कर दूंगा। चलते हैं अब जर्मनी पे। जर्मनी के chapter close, finally point zero zero five BTC जो है वो इनके पास यहाँ पे पड़े हुए हैं, जिसकी करंटली वैल्यू है टू एटी नाइन डॉलर। तो जर्मनी की जो कहानी थी वो फाइनली हो गई यहाँ पे क्लोज। अब ये ना इंटरेस्टिंग चीज है समझना। अगर आप देखोगे जर्मनी को, जर्मनी ने जब से ये बिटकॉइन को सेल आउट करना शुरू किया, ये वो टाइम था, ये वाला, ये देख लो, एक तारीख से बिटकॉइन को सेल आउट करना स्टार्ट किया। एक तारीख को अगर आप देखो हम लोग कहां थे, हम लोग इस जगह पे थे। उस टाइम पे कितना फियर था मार्केट के अंदर। अब जब जर्मनी के बिटकॉइन खत्म हो गए तो आइडियली तो मार्केट ही रिवर्सल हो जाना चाहिए। जर्मनी और मैटगॉक्स ही तो था, वही तो दो इंपॉर्टेंट फियर थे हमारे सामने। जर्मनी का चैप्टर क्लोज, मैटगॉक्स का पता ही नहीं है, तो आइडियली तो मार्केट रिवर्सल होना चाहिए। पर यही डर है, यही मार्केट में ऐसे फियर पैदा कर देता है ना कि अब किसी की बाई करने की हिम्मत नहीं हो रही यहाँ पे। क्यों? क्योंकि सबकी एक्सपेक्टेशन है मार्केट तो और नीचे जाने वाला है। कोई चौवालीस हजार बिटकॉइन को लेके जा रहा है, कोई चालीस हजार के अंदर भी यहाँ पे लेके जा रहा है, पता नहीं सबकी अपने प्रिडिक्शन है। हमारा प्रिडिक्शन गलत हुआ, हमने बोला था कि सीपीआई के डेटा के बाद पंप होना चाहिए, वो भाई नहीं हुआ। हो सकता है किसी और के प्रिडिक्शन यहाँ पे सही हो जाए, पर यही टाइम होता है जब फियर एंड इंडेक्स सबसे ज्यादा डराता है ना आपको, वही सबसे अच्छा टाइम है मार्केट में यहाँ पे एंट्री करने का। तो जर्मनी का चैप्टर होता है यहाँ पे क्लोज। अगर ईटीएफ फ्रंट से बात करते हैं तो बहुत अच्छी बाइंग हुई है और काफी टाइम बाद एक पूरा वीक ऐसा गया है जिसमें बाइंग तो हुई है पर बड़े नंबर में यहाँ बाइंग हुई है। अगर आप 12 तारीख का भी डेटा देखते हैं तो 210 मिलियन डॉलर के बिटकॉइन बाय करें। ओटीसी वाला रिस्क हमारा खत्म हो गया, जो हमने बात करी थी कि नया क्रैश, cryptocurrency का नया क्रैश लोड हो रहा है क्योंकि ओटीसी डेस्क में बिटकॉइन की होल्डिंग बढ़ती जा रही है। पर हाँ, अगर ईटीएफ इसी तरीके से तीन सौ डॉलर, तीन सौ मिलियन डॉलर, दो सौ मिलियन डॉलर के बिटकॉइन इसी तरीके से डेली बाय करेंगे ईटीएफ में, तो वो चैप्टर भी जो है हमारा यहाँ पे क्लोज होता हुआ हमें जल्दी देखने को मिल जाएगा। ट्रंप को लेके इंटरेस्टिंग चीज, किसी ने ट्रंप को यहाँ पे गोली मारी, कुछ हुआ नहीं ट्रंप को यहाँ पे। अब यूएस में ना बड़ा इंटरेस्टिंग चीज रहती है, ये भी पता नहीं हुआ है किया गया है, सिंपैथी वोट भी एक यहाँ पे काम करता है, पर हुआ इससे कुछ और हुआ हो या ना हुआ हो, जो ट्रंप का मीम टोकन है वो यहाँ पे 28 अभी दिखाई दे रहा है, पर थोड़े टाइम पहले ये टोकन 35% पंप हो गया था।
प्राइस चल रहा था इसका अगर आप देखो 6.27 और ये जंप होके सीधा चला गया 10 डॉलर पे। इनफैक्ट 35 डॉलर से भी ज्यादा का प्राइस पंप हो गया, गोली लगी और उसके बाद ट्रंप को कुछ हुआ नहीं यहाँ पे, वो चीज़ देख के। तो यूएस में इस तरीके की चीज़ें चलती रहती हैं। अब आ जाते हैं हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे अगले, क्या डिस्कस हुआ यहाँ पे। तो देखो kucoin के थे यहाँ पे, उनसे डिस्कस हुआ यहाँ पे कि क्या FIU को डेटा रजिस्टर करने वाले हैं। देखो क्लियर क्लियरिटी यही है कि किसी को भी अभी कुछ पता नहीं है हंड्रेड परसेंट क्लियरिटी के साथ। तो उनका यहाँ पे यही बोलना था कि अगर गवर्नमेंट ने हमें किसी ऐसे केस में बोला कि डेटा दो तो हम देंगे, मतलब ये है कि ये नहीं है कि हम लोग अब सारे के सारे इंडियन यूजर का डेटा देने लग जाएंगे, पर अगर गवर्नमेंट ने किसी स्पेसिफिक यूजर को टारगेट किया कि इसने कुछ गड़बड़ किया है, इसका हमें ट्रेडिंग का, पास्ट ट्रेडिंग का डेटा दो, तो वो हम लोग गवर्नमेंट को यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। पर ये नहीं है कि हंड्रेड परसेंट शेयर होगा ही होगा। लेकिन ये चीज़ भी सच है कि अगर गवर्नमेंट ने किसी एक्सचेंज के ऊपर प्रेशर बनाया तो वो क्या करेगी, और उनको बोला कि या तो डेटा शेयर करो या फिर इंडिया से बाहर जाओ, तब तो ऑब्वियस सी बात है ना, शेयर तो उस टाइम पे करना ही पड़ेगा यहाँ पे। तो वो इंटरेस्टिंग चीज़ है। दूसरी चीज़, कई लोगों से पूछा कि भाई 2030 का बिटकॉइन का प्राइस प्रिडिक्शन क्या है, तो बड़ा इंटरेस्टिंग आंसर आया। कुछ का बोलना है पाँच लाख डॉलर जाएगा, कोई ढाई लाख डॉलर लेके चल रहा है, लेकिन दो तीन सरप्राइजिंग चीज़ थी, किसी का ये भी आंसर आया ninety thousand dollar, ninety thousand dollar. किसी का ये भी बोलना है वहां पे कि एक लाख डॉलर ही देख रहे हैं हम लोग 2030 तक भी, एक लाख डॉलर देख रहे हैं, पर स्टेबल एक लाख डॉलर। हम लोग स्टेबल एक लाख डॉलर मतलब एक लाख डॉलर पे फिक्स हो गया है, उससे नीचे अब बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पे नहीं जाने वाले। तो इंडस्ट्री में लोगों का अलग अलग ओपिनियन है यहाँ पे, जो क्रिप्टो में काम कर रहे हैं उनका भी इस चीज़ को लेके ओपिनियन है कि नहीं, ये जो प्राइस प्रिडिक्शन है पाँच लाख डॉलर चला जाएगा, एक मिलियन डॉलर चला जाएगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है, इतना पैसा ही मार्केट के अंदर नहीं है। मैं यहाँ पे आ, किसी के आंसर को जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ, आप लोगों को जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिली है वो जस्ट पास कर रहा हूँ यहाँ पे, मेरा कुछ भी वहां पे ऐड करे बिना। तो उनका मानना है कि मार्केट में इतना पैसा है ही नहीं कि हम लोग बात करते हैं कि cryptocurrency की मार्केट कैप पाँच ट्रिलियन चली जाएगी, दस ट्रिलियन चली जाएगी, पर इतना पैसा है ही नहीं cryptocurrency के अंदर, तो सारी की सारी चीज़ें कैसी चली जाएंगी। ब्लॉकचेन, क्योंकि इवेंट भी ब्लॉकचेन का था तो ज़्यादातर ब्लॉकचेन के लोग थे वहाँ पे जो ब्लॉकचेन को साफ काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, ब्लॉकचेन के ऊपर चीज़ें बना रहे हैं, पर सारे के सारे ज़्यादातर बिटकॉइन मैक्सिंग है, पसंद उनको बिटकॉइन ही है। पर हाँ, प्राइस को लेके कोई बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं था कि भाई एक मिलियन या दो मिलियन या पाँच मिलियन चले जाने वाले हैं। हाँ, पाँच लाख डॉलर, ढाई लाख डॉलर, कोई एक लाख डॉलर लेके चल रहा है, कोई दो लाख डॉलर लेके चल रहा है, ये रेंज में सब लोगों का वहाँ पे मानना है। मीम कॉइन को लेके एक छोटा सा डिस्कशन हुआ, मैंने यही क्वेश्चन किया कि क्या what is your opinion about meme coin, क्या लगता है it is good for crypto industry और बैड। वहां पे सबका एक कॉमन आंसर देखने को मिला और वो यही था कि शॉर्ट टर्म के लिए ठीक है मीम कॉइन, पर ये मीम कॉइन की भी एक इंडस्ट्री है और एक ना एक दिन ये बस्ट होगी। जिस तरीके से uh, 2017 में आईसीओ आया था वो बस्ट हुआ, उसी तरीके से मीम कॉइन भी इस जो क्रिप्टो की साइकिल है उसमें बस्ट होगा। लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि रिटेल इन्वेस्टर मीम कॉइन से ही आता है।
एक छोटा इन्वेस्टर जिसके पास ज़्यादा फंड नहीं है वो बिटकॉइन नहीं खरीदता है, क्योंकि उसका मानना है कि बिटकॉइन में मुझे क्या मिलेगा। भाई साठ हज़ार डॉलर का अगर बिटकॉइन आज बाय कर लेता हूँ, वो छह लाख डॉलर का चला जाएगा छः सात साल में, तो टेन एक्स होगा ना। पर crypto में जो आता है वो आता है हंड्रेड एक्स करने के लिए, वो हंड्रेड एक्स उसको मीम कॉइन करके देते हैं। तो रिटेल पब्लिक तो मीम कॉइन ही बाय करेगी, चाहे आज हो या कल हो। पर हाँ, लोगों का यही मानना है कि ये मीम कॉइन के लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट साइकिल होने वाला है, और इस साइकिल में मीम कॉइन हमें बस्ट होता दिखेगा। और एक और चीज़, क्या हम बुल मार्केट में हैं? ज़्यादातर लोगों की यही ओपिनियन है, बिल्कुल हाँ, हम लोग यहाँ पे बुल मार्केट में हैं। साइकिल और थोड़ी एक डेढ़ साल की चलेगी और उसके बाद फिर से वही जो साइकिल है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी। रेगुलेशन के बारे में सबका ये मानना है कि सबका बोलना गलत हो जाएगा, कॉन्फ्लिक्ट ही था इसके अंदर भी। कुछ लोगों की ओपिनियन थी कि हाँ, इंडिया जो भी यूएस में ट्रंप के इलेक्शन के बाद यूएस में जिस तरीके से रूल्स फॉलो होंगे कॉपी पेस्ट करके इंडिया में आ जाएंगे। पर कुछ लोगों ने बोला है कि crypto को लेके इंडिया यूएस की कॉपी नहीं करेगा, यूएस का ओपिनियन अलग है, इंडिया कंप्लीटली इस समय अगेंस्ट अलग जगह पे है। और जो उनकी गवर्नमेंट ऑफिशियल से भी बात हो रही है वो भी क्लियर है इस बारे में कि यूएस चाहे कुछ भी कर ले, वो कितना ही crypto को ले आए, चाहे वो भले ही crypto को अपने वहाँ पे रेगुलेट कर दे, अपनी करेंसी बना दे, पर हमारे वहाँ पे ये सारी चीज़ें नहीं होने वाली। हम crypto के अगेंस्ट में ही हैं एक तरीके से, स्पेशली जो crypto में आप मनी लॉन्ड्रिंग को लेके होता है उस चीज़ को लेके जब तक प्रॉपर रेगुलेशन नहीं बनेगी, मनी लॉन्ड्रिंग का एक सॉर्ट नहीं होगा, तब तक हमारी तरफ से जो हार्ड स्टांस है वही cryptocurrency के रिगार्डिंग रहेगा। इंपॉर्टेंट जो डिस्कशन थे वो वहाँ पे वही हुआ। ऐसा कोई बहुत बड़ा नाम नहीं था जिसको मैं आप लोगों को नाम बोलूँ, आप लोगों को पता चले। जो बेसिकली काम करने वाले लोग हैं इंडस्ट्री के अंदर, वो लोग वहाँ पे थे। तो ये था india blockchain tour का छोटा सा, बहुत क्विकली मैंने आप लोगों को ओवरव्यू दिया है। सात आठ घंटे का चला था इवेंट, पर उसका जो छोटू सा ओवरव्यू है वो मैंने आप लोगों को दिया है। तो I hope क्या मार्केट में चल रहा है वो चीज़ें कवर हो गई होंगी। बिटकॉइन को लेकर ट्रैप में नहीं आना है, चाहे इस एरिया में भी पहुंच जाए, अगले दो दिन में हमें एग्जैक्ट मोमेंट बिटकॉइन का पता चलेगा। उससे पहले पंप डंप वीकेंड में चलते ही हैं, क्योंकि मार्केट में वॉल्यूम नहीं होता, और जब वॉल्यूम नहीं है तो थोड़ा भी वॉल्यूम मार्केट में आए, बिटकॉइन का प्राइस एकदम से पंप वहां पे होने लगता है। तो वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। BingX का क्या फ्यूचर डेट का ऑफर है Telegram के ऊपर मैं आप लोगों को वहां पे डाल दूंगा, और Telegram को जरूर ज्वाइन कर लो। दो दिन से अपडेट नहीं आ रहे थे, क्यों? क्योंकि मैं नहीं अवेलेबल था ऑनलाइन, पर अब मैं अवेलेबल हूं, तो कुछ भी अपडेट आएगा क्विकली वो आपको Telegram के ऊपर मिल जाएगा। Thank you friends.